नमस्कार आप देख रहे हैं सीनीज भारत मेरा नाम का रख मिश्टा है अब सबकी अपनी ऑटो रिपूर्ट है आज मैं उत्रूंगी राजदानी की सड़कों पर और बात करूंगी विवाओं से कि इस चैट जी पिटी और एई की तौर में कितनी नुकसान है टेकनोलोजी य जो यह बता हो कि कैसे घर पर जाके ऑनाइन पढ़ते हो तो जब से टेकनोलोजी आये तो कहीना काई इसके पाइदे भी बहुत सारे है कि आप अणलाइन पढ़ सकते लेकिन इसका एक नुकसान बताइए मुझे जी नुकसान तो काफी सारे है जैसे आजकल नेक्नलोजी से सबस्केस देखार, काफी है रखार जाए रिटेशन का फैल रहा है जिस से Mexican का पारियाओन को काफी नु resolu हो रहा है चीडिया है इनलों को काफी नुकसान होता है जो कि टावर जो अ-ब और जोंके बहुत्थ बहुत सारी नुकसान है, जैसे कि इंटरनेट का गलत इस्तमॉल बाइए कि पर इसके नुकसान क्या है इसके नुकसान होगा नुकसान चोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल आ जा रहा है सब्सक्राइब करते हैं यह तो हो गया एक लुक्सान फाइदा क्या होगा टेकनोलोजी का यह है कि जैसे इंस्टिट्यूट हो गए हम लोग कम फीस में घर बैटे पढ़ाई कर सकते हैं ठीक है सबसे बड़ा फाइदा यह है और काफी चीज़ें लोगों को सोचल मीडिया कम यूज करना चाहिए एक अपना टाइम बना ले उस हिसाब से यूज करें और जादा अब का मेरा नम मैंशी का है अचा क्या करती है आप मैं लखनोवी श्वीद्याले से आमें अधुकेशन पर शुकर रही है तो यह बताएए कि आप टेक्नोलोजी कर तो स्वाल करती होंगी है आज कल ए आई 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 आ गया है तो उसकी डिसएड़ाइज क्या है एक देखा अधिया जारा उनकी पिक्चर्स का और भी बहुत सारी गलत मतलब एजुकेशन के फिल्ड में भी उसको गलत तरीके से बच्चे हैं उनको चाहिए रहता है कि साइटेशन देना रहता है वो एक यूज करके उसको लिख लेंगे अब उसका कोई प्रमाड नहीं है कि हाँ उन सारे मिस्यूस हो गए है अपका क्या नाम है मैं नाम शाजी वर्मा है मैं यूनिवस्ट्य आप लगनाव में पढ़ते हूं मेरा मेरा पस्विंग चल ला है तो यह बताइए कि टेक्नोलोजी आ रही है तो उसे आपसी सम्मंध में क्या असर पढ़ रहा है जैसे फ्रेंड सर उसे मालब कि जो है बहुत इसूस होते हैं कि मदब कि बच्चा देखते है कि मालब दिन राथ वो मदब फों पे यूजा उसे मदफ जो फैमली एंड पैरेंट उनको भी धान देना चाहिए कि मदब अपने बच्चों को कैसे हम मुशली फोन तो देना चाहिए बच्चों उ इस आप इसे मालब करते हो तो यह बताओ पूछ टेखनोलोजी के क्या ड़ांटेज है एड़ांटेज को बहुत सारे हैं इसका कि हमें कुछ जानकारी चाहिए होते तो रण तो रण गूगल और याई वारा साफ़ करने लगते हैं कोई बहुत जाहिए होते हैं कोई बिग तो रडाय सेट वीक हो सकती है और वाकी जैसे में कोई काम नी करता तो इसे से इसुआ जाता है तोड़ा सा की मलब कोन काम नी करता है यह कि आपढ़ने बैठे और फॉन काम नी करता हैं कि आप पढ़ लेते हैं और जी कैने कि शुभम कट्याथ अब में कुछ मतलब परिवर्ते नाया है थोड़ा बुक्त चेंज़ आया है क्योंकि जो काम पहले मैंपार करता था अब वो यह कर रहा है लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जो यह नहीं कर सकता है मैनुल वर्क गोई आई नहीं कर सकता है तो वो अभी भी हम लोग है अच्छा यह बताईए कि टेक्नॉलोजी आने के बाद बहुत सारे अडवांटेज हुए लेकिन उसका डिस अडवांटेज क्या है जिसे प्रभाव पड़ता है हमारी जिन्दगी पर यह जैसे बहुत अड है प्राऋड किया जा रहा है यह सब टेक्नॉलजी की हो जैसे ही हो रहा है तो कुछ बहुत डिस्वर्ड अडवांटेज बही है अडवांटेज इसे जयादा है चलिया ऑड़ांटेज इक बता दीजे पर जो काम हम लोग जाके करते थे वो घर बैठे कर रहे हैं। छल्वर जो आपसी और नीजी सम्मन्द हैं, हमारी फैमली हो, हमारे दोस्तों, तो उनसे किस हद तक क्या प्रभाव पड़ेगा उस पर क्या पड़ा है? मैं देखिए ऐसा है कि पहले चीजों को पितलब किसी के पास पहुचाने में बहुत समय लगता था, बट जब से इंटरनेट आया है, तो यह चीजे बहुत ही इसी हो गई है, हमें कुछ जैसे चाहिए होता है, तो हम आनलाइन कर देते हैं, किसी से बात करना होता है, तो हम कॉ यह चीजे है। तो मैं यह पूछ रही हूझ है कि पहले हुच़ खता है, कि हम जैसे कोई फैमिली वाले अगर दूर दूर रहते हैं, तो ऐसा होता था कि हमें लेटर लिखने होते तो एसा होता था लेकिन अब यह एसा मतलब एडवांटे जिसका यह हो गया है, कि हमें मिल जाते हैं वीडियो कॉल पर हम सामने देख सकते हैं वो चाहे इंडिया में हो या फिर वो बाहर हो अमेरिका में हो तो यह मुझे लगता सबसे जादा अच्छी चीज है जैसे कि आप सब इने देखा कि मैंने बहुत सारे चात्रा चात्राओं से बात करी उन्होंने जी के बहुत सारे अडवांटेज हैं बहुत सारे डिस अडवांटेज हैं कई न कई यह हमारी पूरी दिन चरिया पर भी प्रभाव डालता है तो ऐसे रियाल्टी चेक्स प्रोग्राम देखने के लिए बने रही है कैमरमेन दीपक के साथ मैं कनक मश्रा सीन्यूज भारत ल जीपकनों